नहते समय अपने पानी में डालें ये 5 चीजें मिलेंगे अद्वुद फायदे नमबर 1. नीम के पत्ते नीम के 8 से 10 पत्तों को एक गलास में पानी में उबाल कर चान लें इसके बाद एक बाल्टी पानी में नीम बाले पानी को मिला कर नाहें ऐसा करने से इसकीन इंफेक्शन और सूजन की शमश्याद दूर हो सकती है नमबर दू, सौंधा नमक और फिटकरी जब आप नहने जाती हैं तो एक बाल्टी पानी में एक एक चमच सौंधा नमक और फिटकरी मिला कर नहें इससे बॉडी का ब्लड सर्कूलेशन सही रहता है तथा साथ ही मसल्स के दर्द से भी राहत मिलती है नमबर तीन, दूद, दूद नहने के पानी में दूद डाल कर नहने से कैई फायदे होते हैं इसमें मौजूद लेक्ट्रिक एसिड जो तवचा में जमें मृत को सीकाओं को हटा कर और इसकेन को फ्रेज बनाता है इससे आपकी तवचा की चमच बढ़ने लगती है नमबर चार, बेकिंग सोडा बेकिंग सोडा नहने के पानी में चार से पाँच बड़े चमच बेकिंग सोडा डाल कर नहने से सरीर में मौजूद एसिड की मात्रा बे असर हो जाती है और सरीर में मौझूद टॉक्सिन को बाहर निकालता है इसके अलावा ये सरीर में जलन को कम कर सरीर को मुलायम बनाता है नमबर पाच, संत्रे के छिलके, संत्रे के छिलके एक बाल्टी गुनगोने पानी में दो संत्रे के छिलके डालें, करीब दस मिनट बाद निकाल कर नहें, संत्रे के पानी में नहने से बोडी दर्द और इसकिन इंफेक्शन दूर होता है